हेलो दोस्तों स्वागत करती हूं मैं आपका तो आज हम बनाने जा रहे हैं धाबा यस्टाइल अंडा करी यह खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है क्षवादिश्ट होता है तो चलिए शुरू करती है तो अंडा करी बनाने के लिए सबसे पहले हम ग्रेवी त्यार करेंगे तीन जैसी गरम हो जाएगा तीन बड़ी साइस का रफ़ी चॉप या हम प्याज डालेंगे तो प्याज को हमें बिलकुल लाल करके 2-3 मिनिट के लिए भून लेना है तो मिक्स कर लेंगे चला लेंगे से हम और साथी में आड़ा चोटा चमच नमक ताकि हमारा प्याज जल्द में और देहाँ है आड़े 1 मिनिटी में बड़ा क्याँ जल्द के यह ख wd लेंगे तो भी हम प्याज के साथ ही भून लेंगे तो मिक्स कर लेते हैं जला लेते हैं से हम हाँ जली और देखिए ऑची अच्छे से लाल हो गये है तो अब इसमें हम एड़ करेंगे 24 मेडियम सा तो नाकि टमाटर भी हमारा लाल हो जाए सॉफ्ट हो जाए तो मिक्स करके अच्छे से चला लेते हैं और फिलाल इसे हम ढग देते हैं मेडियम फ्लेम पे और देखिए पीच बीच में मैंने इसे चलाते रहा है तो प्याज और तमाटर काफी अच्छे से भून गया है देखि कापि पेस्ट बना लिए तो काफी समोध पेस्ट हो गया है और अछ नी तो फिर से में ने ंरा घ्एस पर तो टिने तो तील को गरम हो जाने देंगे अन्डा मैंने पहले ही बॉयल करके इसमें कट लगा लिया है और बस अन्डा हम इसमें डाल दे दे हैं और अन्डी को हमें 2-3 मिनिट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे लाल करके भून लेना है अगर आप चाहे तो अन्डे को दीर कर रही हो तो चला लते हैं और अन्डा में यहना हमें प्रेंड ना हमल philosophers का पावडर मीक्स करना है नहीं हमें लाल करकी भून लिया है तो अंड़े को आप इसी तरीके से भून लीजेगा आप डिप फ्राइ भी कर सकती है तो अंड़ा हम निकाल लेंगे और देखें तेल भी हमारा गंदा नहीं हुआ है अब इसी में हम डालेंगे कुछ खरी गरम मसाना डाल देंगे हम बरी राइची छ काजू का पेश्ट बनाया था तो वह दाल देगी और पहले इसे इसा चला लेते हैं फिर इसमें हम बाकी चीजे आड़ करेंगी तो अच्छे चला लिजिए गाप न यूदि कर देंगी एक छोड़ा चमच हल्दी का फाउडर एक से देर चमच म डाल देंगी लाज मीर्ज का दनिया याज पॉडर दाला है आप चाहे तो कस्मीरी भी ढाल सकते हैं थोरा सा धनिया पाउड़र डाल देंगे एक चोटा चमच हम ढालेंगे चिकन मसाला पाउडर और नमक ढालेंगे आद़ा चोटा चमच तो प्याज को भूनती समय भी हाम नमक टाले थी तो उसी हिसाब स पिस्ट पेस्ट के साथ भून लेना है जब तक ये अधे कर देते हैं एक चुड़ा चमच लहसन का पेस्ट और चुरभा चमच अदरक का पेस्ट इसको भी हम मिक्स कर लेंगी और मसाली के साथ सब्सक्राइब अगर आप याज के साथ लहसन अद्रकी कलिया आप भून रहे हैं तो आप इस वक्त पेस्ट ना डाले और देखिए मसाले ने तेल को रिलीज कर दिया है तो मसाला काफी अच्छे से बून गया है काफी अच्छे से लाल हो गया है और इसे भूनती हुए 2-3 मिनिट हो चुकी ह तो मैंने मीडियम टू लो फ्लीम पे मसाले को अच्छे से भून लिया है दिखिए तेल आपको बिल्कुल बिखड़ा होगा तो अब इसमें हम एड़ करेंगे वह फ्राइ किया हुए अंडा जो हमने फ्राइ करके रखा था वह हम डाल देंगी और मसाली के साथ हम आदे मिन अंडा तो अब इसमें हम पानी आड कर देते हैं जैसी एक मिनट हो जाएगा भूंती हुए तो तो पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं कि आपको अंडे की ग्रेवी कितनी रखनी है आप उसी हिसाब से डालेगा फिलाल इसे ढख करकी पांच मिनट हम पका लेंगे और और फिर इसे ढख करके हम पांच मिनट के लिए बिल्कुल लो फिलेम पे पकने देंगे तो फिलाल इसे हम ढख देते हैं और देखिए अंडे को पकती हुए पांच मिनट और हो चुकी है तो अंडा काफी अच्छे से बनकर तेहार हो गया है बहुत अच्छी खुश्बू संदू आप दे लिए और चलिए से हम रिम कर लीती है और यह लीजी भावा सर्फर से अंडा करी बनकर तयार हो गया है शुक्ति शयचे बनते है तो आप एसे रास के साथ खा सकते है imper Bean, तो ज़रूर त्यूर। दोजरूर करियेगा thank you